हेलो दोस्तों, आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है और खुशखबरी ये है कि उड़ीसा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने JE की पोस्ट रिलीज किया है। आपको मैं बता दूं, ये एक ऐसी पोस्ट है जो हर साल आती रहती है, मतलब, और ये खासकर उन्हीं लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है जो कि उड़ीसा से बिलोंग करते हैं। और बहुत ह्यूज नंबर में वैकेंसी है, बहुत ह्यूज नंबर में वैकेंसी है। मैं आज आपको बताऊंगा कि इसका सिलेबस क्या रहने वाला है, पोस्ट कितनी है और रजिस्ट्रेशन फॉर्म कब ऑन होगा। यहाँ पर देखिए, ये आज ही निकल, आज ही आया हुआ है। यहाँ पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो आपका होगा ना 20/12/2023 से एंड आपका किसमें होगा, 19/1 का। तो भाई लास्ट डेट का इंतजार मत करिएगा। इसके बाद submission of online application form कब से होगा, 20/12 से 22 तक, ठीक ना, सबमिशन कर सकते हैं 22 तक। एडिटिंग भी अगर कोई चीज़ गलती हो गई तो आपको 4 दिन का और टाइम मिलेगा कि आप उसको क्या कर दीजिए, एडिट कर दीजिए। ओके, और सुन लीजिएगा, यहाँ पर एक एक चीज़ आपको फुल डिटेल सॉल्यूशन आपको बताऊंगा। और मोड ऑफ एप्लीकेशन कैसे होगा, W W W O S S C government in पे जाकर आप लोग क्या कर सकते हो, फॉर्म फिल कर सकते हो। No physical hard copy, the online application form need to submitted by applicant, याद रखिएगा। इसके बाद क्या था आपका, नंबर ऑफ वैकेंसी। ये इतनी बड़ी नंबर ऑफ वैकेंसी है ना कि दिल खुश हो जाएगा, खासकर सिविल वालों के लिए, मैकेनिकल वालों के लिए। तो सिविल वाले में अगर बात किया जाए, जूनियर माइनिंग ऑफिसर की है वन, वन नाइन्टी सिक्स, और यहाँ पर अगर जूनियर इंजीनियर की देखा जाए मैकेनिकल की 3 पोस्ट है, ग्रुप बी, समझते हो ग्रुप बी लेवल 9, बहुत बड़ी बात है, 5400 ग्रेड पे करीब होगा ग्रुप बी हमारे यहाँ जो माना जाता है। ओके, और गेस्टेड पोस्ट है जूनियर इंजीनियरिंग सिविल, यहाँ पर ग्रुप बी दिखाया गया लेकिन इनका लेवल 9 दिया गया। ओके, उस हिसाब से देखा जाएगा। सिविल की यहाँ पर कितनी है, 24, सर बहुत कम है भाई, अभी बता रहा हूँ कितनी कम है, अभी कितनी आगे सीट मिलेगी आपको। यहाँ पर कितनी है, 24 है। ओके, यहाँ किसमें, director of municipal administration H and U D department में है। इसके बाद हमारे कोई मतलब की नहीं है। और आगे आ जाइए, ये आ गई सिविल इंजीनियरिंग की पंचायती राज एवं ड्रिंकिंग वाटर डिपार्टमेंट में 121, 121 पोस्ट। ओके, तो कितना हो गया, 121 यहां पर हो गया, 121 यहां पर हो गया, और इसके बाद 24 यहां पर हो गया, तो कितना हो गया, 121, 24, 145, कितना हो गया, 145। आपके लिए 145 वैकेंसी है। और मैं बता दूं, क्योंकि केवल उड़ीसा के लिए ही है, तो यार उनसे अच्छा क्या हो सकता है कि आपके आसपास, अपने घर के आसपास रहोगे, तगड़ा वाला भौकाल रहेगा, क्या चाहिए आपको। और सुन लीजिए यहाँ पर और क्या, कंपटीशन भी आपका बहुत कम हो जाता है। यहाँ पर केवल और केवल जो उड़िया से बिलोंग करते हैं या उड़िया भाषा आती है, हाई स्कूल वहाँ से पास हैं, वही बस फॉर्म फिल कर सकते हैं। और भी यहाँ पर आपको मैं सारा कुछ समझा दे रहा हूँ आपके लिए, जो आसान हो जाएगा, आप गलती ना करिएगा।
यहाँ पर देखिए कैटेगरी वाइज पूरा डिवाइड कर दिया गया है। ओके, यहाँ पर कैटेगरी वाइज पूरा का पूरा डिवाइड कर दिया गया है। यहाँ पर जैसे देख लीजिए कैटेगरी वाइज पूरी की पूरी डिवाइड है। जूनियर इंजीनियर जनरल में 78 बहुत है, 78 बहुत है। ओके, यहाँ पर देख लीजिएगा, जिसमें से वुमेन या लड़कियों के लिए तो फिफ्टी मतलब वन थर्ड है, समझ गए, वन थर्ड है। तो ये सारा कुछ आप लोग देख लीजिएगा, अनरिजर्व शेड्यूल कास्ट ये पूरा, और इसमें ये तो स्पेशल वाली सीट के लिए, ये आपकी स्पेशल सीट के लिए। इसके बाद अगर मैं आपको बताऊं यहाँ पर कि कौन कौन भर सकते हैं, तो आप यहाँ पर ये सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, गुड कैरेक्टर होना चाहिए, मैरिड और एक बच्चे से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, वन मंथ एबल राइट और स्पीक उड़िया आप पढ़ सकते हो, लिख सकते हो। मस्ट है pass middle school examination with Odia as language subject, समझ गए, ये चीज़ें होनी चाहिए। ये सारी रिक्वायरमेंट यही है कि आप उड़िया पे ही निवासी होना चाहिए या तो वहीं के कॉलेज से पढ़े होने चाहिए। अब यहाँ पर आपको बोला गया है कि क्या क्या आपको चाहिए, कौन अप्लाई कर सकता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल, इसके लिए डिप्लोमा आपका चाहिए, डिप्लोमा चाहिए। Higher qualification such as degree BTech also allow, मतलब यहाँ पर जो JE की पोस्ट है ना, इसमें बीटेक और डिप्लोमा दोनों भर सकते हैं। क्या बीटेक और डिप्लोमा दोनों भर सकते हैं, ये बात याद रख लीजिएगा। और इसके बाद हाँ, पेपर सॉल्यूशन क्या होगा, यहाँ किस तरीके का क्या पेपर पैटर्न रहने वाला है। यहाँ पर स्टेज फर्स्ट जो होगा प्रीलिमिनरी एग्जाम के लिए वन पेपर होगा, अरिथमेटिक टेन स्टैंडर्ड की आएगी, डीआई आएगी, लॉजिकल, ये सारा कुछ आएगा। वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग भी है। मेंस में क्या होगा, टेक्निकल पेपर होगा, मेंस में टेक्निकल पेपर होगा, दो सौ क्वेश्चन होंगे तीन घंटे के लिए। ओके, यहाँ पर ये सारा कुछ दिया गया है। ओके, यहाँ पर और भी सारा कुछ दिया गया है। और थर्ड स्टेज में क्या होगा, प्री मेंस होगा। थर्ड स्टेज में सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन होगा। थर्ड स्टेज में क्या होगा, सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन होगा। और इसके बाद एग्जामिनेशन का आपको बता दिया गया है ये सारा कुछ। तो I hope इतना इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी अच्छी होगी। और जाओ यार, एकदम लग जाओ, पढ़ाई करते रहो यार। मैं बार बार आपको बोलता हूँ, तो आपके दिमाग में आ रहा होगा सर ये सपना पूरा कैसे होगा। अब आपके दिमाग में तो आना ही चाहिए कि सर ये सपना कैसे पूरा होगा। तो ये सपना को पूरा करने के लिए engineers adda आप लोगों के लिए लेकर आ रहा है एकदम सही टाइम पे। मतलब आपका जो नोटिफिकेशन आया है ना, इतने सही टाइम पे आया है सर। यहाँ पर अगर आप ये यकीन बैच जो है, अगर ये जो यकीन बैच है, अगर इसको आप ज्वाइन कर लेंगे ना, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ जिस तरह से नाम है उसी तरीके से काम होगा। ठीक, ये जो यकीन बैच है इसमें आप ना इसमें इनरोल कर सकते हैं। अगर ये इनरोल कर लेंगे, क्योंकि यहाँ बेसिक टू एडवांस लेवल पढ़ाया जाएगा, इंडिया के मैक्सिमम एग्जाम यहाँ से कवर हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको एक कूपन कोड बता दे रहा हूँ, अगर आपको कोर्स में इनरोल करना है और अगर अपने आप को आपको उड़ीसा का एक JE नियुक्त करवाना है, एक बात याद रखिएगा, लेवल बी की पोस्ट है, तो यहाँ पर आप ना एक कूपन कोड है वाई फाइव सेवन नाइन, जैसे आप इसको अप्लाई करोगे ये कितने का पड़ जाएगा, अट्ठाईस सौ पाँच रुपये का। तो यहाँ पर आपको ये यकीन एसएससी JE लिखा जरूर है, लेकिन आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जाओ यार फटाफट ज्वाइन करो और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कितने लोग ज्वाइन कर चुके हैं, क्योंकि ये वाला बैच अभी कल से स्टार्ट हुआ सात दिसंबर से। देर मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पर इसमें हम टाइम लेके इसलिए पढ़ा रहे हैं क्योंकि हमको डिटेल में पढ़ाना है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हुई होगी, तो जरूर एक बार सेशन को लाइक करिएगा। मिलते हैं आपसे ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए। Love you.